हलो दोस्तो मैं हूँ अनूप और आप सब लोग देखे देए ग्लोबल कॉन्फिलिक्ट दोस्तो दो-तिन दिन पहले आप लोगो न्यूज में सुनने को मिला हुआ कि भारत को अपना पहला चार CH-47 सुनौक हेलिकॉफटर मिल गया है तो चली आज का वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये शुनौक हेलिकॉफटर भारत को कितना मजबूती देगा दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगो एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये और लोग प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग सब्सक्राइब कर चुके उन लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया 10 February 2019 ये वो दिन था जिस दिन भारत को अपना पहला चार सुनवाख हेलिकॉप्टर मिला रविवार के दिन सुभा इंडियान एरफोर्स के लिए बना हुआ ये चार सुनवाख हेलिकॉप्टर गुजरात में स्तित मुंदरा एरपोर्ट में पहुंचा और इसके साती साथ इंडियान एरफोर्स या फिर इंडियान डिफेंस सेक्टर को एक बहुत बड़ा शक्ती मिल गया CH-47 या फिर शुनवाख एक हेवी लिफ्ट हेलिकॉप्टर है और भारत उनाइटेट स्रेट से करीबन ऐसा 15 हेलिकॉप्टर खरीच चुगा है जिसमें से ये पहला चार हेलिकॉपटर फर्स्ट वैच के हिसाब से इंडिया के पास पॉँचा इंडियान एरफोर्स अभी तक रश्या का बनाया हुआ हेलिकॉप्टर इस्तेमाल करता था भारत अमेरिका से 3 बिलियन डॉलर का एक डील साइन किया था जिसके तहत भारत अमेरिका से 22 अपाचे अटाइक हेलिकॉप्टर और 15 बोईंग CH-47 शुनौक हेवे लेट हेलिकॉप्टर खरीदा है साती साथ माना ये जा रहा है कि भारत और 6 अटाइक हेलिकॉप्टर खरीद सकता है जिसका मंजूरी United State अल्रीडी भारत को दे चुका है जो शुनौक हेलिकॉप्टर भारत को मिला है वो भारत का चंडिगर स्थीत एरवेस में रखा जाएगा जो कि आर्मी और एरफोर्स को सियाचीन और लदाक में स्थीत अपने बेसेस में राशन पहुंचाने में मदद करेगा वैसे तो अगर देखे शुनौक हेलिकॉप्टर का हिस्टरी बहुत पुराना है पर भारत को जो हेलिकॉप्टर मिला है ये इस हेलिकॉप्टर कैटेगरी का सबसे एडवांस और मॉडन वेरियंट है जिसके साथ साथ ये डेफिनेटली इंडियन एरफोर्स का जो हेलिकॉप्टर फ्लिट है उसको काफी स्ट्रॉंग करेगा इसके इलाबा अगर आप देखे तो शुनौक जैसा हेलिकॉप्टर भारत के इलाबा और भी 18 कंट्री इस्तमाल करता है औक्टोबर 2018 में इंडियन एरफोर्स का चार पाइलट और चार फ्लाइट इंजिनियर्स को अमेरिका भेजा गया था बोईंग स्थित ट्रेनिंग फेसिलिटी में शुनौक का ट्रेनिग के लिए और इन चार पाइलट और इंजिनियर्स का ट्रेनिंग हुआ था यूनाइटेड स्टेट में स्थी डेलवे एरफोर्स बेस में और यूएस एरफोर्स दरा इन पाइलटों और इंजिनियर्स को ट्रेनिंग दिया गया था और February 2 को भारत या Air Force को officially अपना पहला शुनौक हेलिकॉप्टर को हैंडोबर किया गया और इसके साथ साथ भारत का Arsenal में एक नया हत्यार जुड़ गया और शुनौक की यूजर लिश्ट में भी और एक देश जुड़ गया और आशा करते हैं कि और बाकी 11 जो हेलिकॉप्टर है और भारत को जल्द से जल्द मिल जाए और साथी साथ फ्यूचर में इंडिया और बोईंग मिलके और बहुत सारा प्रोजेक्ट में काम करें तो दोस्तो ये था मेरा आज का वीडियो आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कॉमेंट के जरीए बताइए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा और सब्सक्राइब के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले जय हिंद